हेलो गाइस वेल्कम टू जेबी टैक्टिक्स यूट्यूब चैनल एन मेरा नामे जेवर्धन मकवाना इस यूडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने ग्रोव डिमेट अकाउंट के ट्रेडिंग बैलेंस इससे की ग्रोव बैलेंस कहा जाता है उससे कैसे आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है राइट साइड और आपको अपना बैंक इकाउंट इधर नहीं दिख रहा है इधर साब निचे से एड अनधर बैंक क्लिक करके एड कर सकते अपना बैंक एकाउंट जो भी अपका प्राइमरी बैंक एकाउंट होगा वहाँ से SIP की पेमेंट होगी बाकी सब आप अपना प्राइमरी बैंक सिलेक्ट कर लीजिए जिससे आप ट्रांजेक्शन करना चाहते सारे नाव मैं अभी उपर जाता हुआ बस तो मैं इधर अपने ग्रोव बैलेंस पर बैलेंस की व्यूटेल्स करके डीटेल्स देख सकते हैं आप देख सकते हैं स्टॉक्स जो कि मैंने 23 जूलाइ को सेल किये थे तो आज 27 जूलाइ तो इधर से आप देख सकते हैं अपना स्टेटमेंट रेडिट के से हुआ ब्रोकरी चार्जिस वह सब और आपको भी 100 रुप मिल सकता है अगर आप ग्रोव में हमारी लिंक के द्वारा एकाउंट ओपन करें तो वो लिंक डिस्क्रिप्शन में है अगर आपके पास डिमेट अकाउंट नहीं है तो अभी वीडियो में कंटिन्यू करते हैं तो गाइस अभी हम बैलेंस वित्टरो करेंगे इसके लिह आपको इधर विट्रो पर ग्लिक करना है अभी भी आप अपना बैंक काउंट इधर से चेंज कर सकते हैं मैं यॉनियन tha बैंक में करूंगा लेकिन अगर आपके पास कोई होर बैंक अकाउंट इसमें आपंट्स करना जाते हैं तो वो भी कर सकते इधर से, अगर आपने यूपिय या नेट बैंकिंग से मनी एड़ किया है एग्रो बैलेंस में, तो वो एक वर्किंग दे के बाद आप विद्ड्रो कर सकते हैं, मुच्यल फंड रिडिम सेटलमेंट होने के बाद कर सकते हैं अगर आपने सेर सेल किया है सेर स्टोक्स तो वो दो वर्किंग दे के बाद आप विद्ड्रो कर सकते हैं एंड रेफरल रिवोर्ड जो कि मैंने बता या लिंक डिस्क्रिप्शन में आएकाउंट ओपन करने की, व यह हमने कर दिये, तो देख सकते हैं विद्रो प्रोसेस्ट, एकस्पेक्टेट कंप्लिस्टन टाइम 27 जूलाई 9 पी एम, तो आज रात अभी 4 बजे यह साम तक हो जाएगा विद्रो, तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, गर वीडियो पसंद आयो तो एकटी विडियो लाते रहते, ओके गैज बई-बाइ, टाटा,